Hello and welcome back again friends, मैं मनीष सैनी एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं। आज हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट टॉपिक allantois, जिसे हिंदी में हम Apera poshika के नाम से जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि हमने आपको पिछले वीडियो में Yolk sac पढ़ाया था, तभी बता दिया था कि बच्चे को पोषण प्रदान करने के लिए या प्रोटेक्शन प्रदान करने के लिए कुछ मेम्ब्रेन के द्वारा बच्चा कवर रहता है जब गर्भाशय में होता है। उन मेम्ब्रेन को हम एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन के नाम से जानते हैं, जिनके अंदर amnion, chorion, allantois, umbilical cord, placenta और Yolk sac, ये सभी एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन में इंक्लूड हैं। Allantois पर आज हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप इस डायग्राम में सभी जो एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन है उनको ध्यान से देख सकते हैं, समझ सकते हैं कौन सी स्ट्रक्चर कहाँ होती है, कैसी होती है। अब फ्रेंड्स आप इस डायग्राम को थोड़ा ध्यान से देखें, इसके अंदर कनेक्टिंग स्टाल्क आपको दिखाई दे रही है, allantois आपको दिखाया गया है। इसी पर हम आगे अब डिस्कस करने वाले हैं। तो allantois एक्चुअल में बनता कब है और कहाँ से बनता है, तो सबसे पहले आपको बता दें allantois मीन्स Apera poshika का निर्माण Yolk sac से ही होता है। मीन्स पहले Yolk sac बनता है, उसके बाद allantois बनता है। जैसा कि इस डायग्राम में आप देख पा रहे हैं, Yolk sac, इसके आगे से पतली स्ट्रक्चर निकलती हुई allantois है, जो आगे जाकर कनेक्टिंग स्टाल्क में समाहित होती हुई नजर आ रही है। अब आपको बता दें ये allantois बनता कब है, तो जैसे ही निषेचन का तीसरा सप्ताह पूरा होता है ये बनना शुरू हो जाता है। जब हमने आपको Yolk sac पढ़ाया था तब बताया था कि एक तो उसका बाह्य भाग होता है और एक उसका आंतरिक भाग होता है। तो Yolk sac का जो आंतरिक भाग होता है उसके तीन पार्ट में वो डिवाइड हो जाता है। उसमें से एक हिंड गट होता है जिससे आपका जो allantois मीन्स Apera poshika जुड़ी हुई होती है हिंड गट से, उस स्थान को हम क्लोका के नाम से जानते हैं। उसके बाद allantois बॉडी स्टाल्क में अपनी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट करता है। जैसा कि हमने आपको यहाँ पर दिखाया था, allantois कनेक्टिंग स्टाल्क की तरफ अग्रसर है। इसी कनेक्टिंग स्टाल्क जिसे हम बॉडी स्टाल्क के नाम से जानते हैं, आगे भविष्य में ये इसी में अपनी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट करता है। आपको बता दें कनेक्टिंग स्टाल्क भविष्य में अम्बिलिकल कॉर्ड का निर्माण करता है, जो बच्चे को और प्लेसेंटा को जोड़ने का कार्य करती है। अब फ्रेंड्स इस डायग्राम में आप और थोड़ा सा ध्यान से अगर देखेंगे तो आपको दिखाई दे रहा है कि Yolk sac इसका बाहरी भाग जो कि लटका हुआ दिखाई दे रहा है, जबकि आंतरिक भाग उसके पीछे के पार्ट को हम हिंड गट के नाम से जानते हैं। इसके आगे की तरफ स्ट्रक्चर है allantois, इसी के जुड़ने के स्थान को हम क्लोका के नाम से जानते हैं, जो कि यहाँ पर हमने आपको दिखाया था। और जो कलेक्टिंग स्टाल्क है, जैसे कि हमने आपको बता दिया है, ये भविष्य में अम्बिलिकल कॉर्ड का निर्माण करती है, जिसमें आर्टरीज और वेन होती हैं जो बच्चे को रक्त प्रदान करने का कार्य करती हैं। इसके अलावा बच्चे के जितने भी वेस्ट प्रोडक्ट हैं उनको प्लेसेंटा तक लाने का काम करती हैं। ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, उनका आदान प्रदान करने में ये हेल्प करती हैं। अब फ्रेंड्स हम डिस्कस करेंगे इसके फंक्शन की, मीन्स allantois मीन्स Apera poshika के काम क्या होते हैं। तो इसका पहला काम तो होता है एम्ब्रियोनिक रेस्पिरेटरी ऑर्गन की तरह कार्य करना। इसके अलावा भविष्य में ये अम्बिलिकल कॉर्ड के अंदर आर्टरीज एंड वेन का फॉर्मेशन करने में भी अपना कुछ योगदान देता है। इसके अलावा फ्रेंड्स जो अपना यूरिनरी ब्लैडर होता है, जिसके अंदर अपना यूरिन संग्रहित रहता है, उसके फॉर्मेशन में भी ये कुछ योगदान देता है। तो ये कुछ छोटा सा टॉपिक था, इसमें से कोई हालांकि कंपटीशन एग्जाम में कोई क्वेश्चन तो नहीं आते हैं, लेकिन फिर भी ये जानना जरूरी था कि वास्तव में ये होता क्या है, क्या स्ट्रक्चर है, कब बनती है। तो धन्यवाद फ्रेंड्स, आप हमारे साथ रेगुलर अपडेट बने रहें।